हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। बिहार टीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी 13 फरवरी को करेंगे अनशन। दोस्तों, बिहार टीईटी 2017 उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की बहाली को लेकर बिहार में शिक्षक बहाली प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू कराने को लेकर बिहार टीईटी 2017 उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो है 13 फरवरी से पटना में धरना के साथ पैदल मार्च करने का निर्णय लिया है। वहीं पे इसके लिए परमिशन भी दोस्तों ले ली गई है। और मैं आपको बता दूं कि बिहार सरकार शिक्षक बहाली प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू नहीं करना चाह रही है और लगातार आश्वासन देती है कि समान काम समान वेतन लागू होने के बाद ही शिक्षक की बहाली प्रक्रिया शुरू होगी। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बिहार में लगभग में ढाई लाख से अधिक शिक्षकों के पद खाली है और बिहार टीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी महज पचास हजार हैं, जिनकी बहाली नहीं हो रही है। इतनी भारी संख्या में सीट वैकेंट रहने के बाद भी शिक्षक बहाली प्रक्रिया शुरू नहीं हो रही है। इसको लेकर शिक्षक बहाली प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू कराने को लेकर बिहार टीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो है पटना के गर्दनीबाग में तेरह आमरण अनशन के साथ पैदल मार्च करेंगे और सरकारों के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे ताकि बिहार में जो शिक्षक बहाली प्रक्रिया रुकी हुई है वो शुरू हो सके। सरकार जो है लगातार सुप्रीम कोर्ट में चल रहे समान काम समान वेतन मामले को लेकर बहाना बना रही है और शिक्षक बहाली प्रक्रिया शुरू नहीं कर रही है। वहीं सरकार कहती है कि हाई कोर्ट के द्वारा नियोजन नियमावली रद्द कर दिया गया है, इसलिए नियुक्ति बिहार सरकार नहीं कर सकती है। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट आप सभी के लिए आ रही है कि वैसे अभ्यर्थी जो बिहार टीईटी पास हैं, सीटेट पास हैं, तेरह फरवरी को गर्दनीबाग में पटना में धरना प्रदर्शन की जा रही है। तो दोस्तों, आप सभी भी इसमें भाग ले और अपनी आवाज़ को बुलंद करें ताकि बिहार सरकार मजबूर हो और शिक्षकों की बहाली जल्द से जल्द शुरू कर सके। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट के साथ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दे और अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दे। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।